Hello students, in this lecture we will discuss about another type of aberration that is astigmatism aberration. Last lecture में हमने कॉबमा aberration को study किया था, तो कॉबमा aberration से थोड़ा सा difference अगर हम देखें तो उसमें वो जो aberration प्रोड्यूस होता है, उसको गहते हैं हम astigmatism aberration. सो कॉबमा aberration हम revise कर लेते हैं, मैंने आपको बताया था कि जब हमारा point object principal axis से अबब होगा, तो जो aberration produce होगी हमारे पास, उसको हम कहेंगे कॉबमा aberration. वहाँ आपने देखा होगा कि हमारे पास कॉमेटिक टाइप की जो image है, वो produce होती है, concentric circles होते हैं, जो एक दूसरे को, circle इस type के होते हैं, जो एक दूसरे को touch कर रहे होते हैं, और उसकी जो shape अगर हम देखें, तो वो comet type की shape होती है, इस type की shape होती है, इसलिए इस aberration को हम कहते हैं, comatic aberration, यहाँ पर जो हम इस aberration की बात करें, तो इस aberration में, astigmatism aberration में, जो हमारा point object होगा, वो principal axis के above ना होकर below होगा, B point पे हमारा point object है, हमने एक lens लिया है, यहाँ पर PQ, raise जा रही हैं, P, B point से raise जा रही हैं, और pass कर रही हैं, lens से, astigmatism like comma is another aberration which is produced when object point lie off the principal axis of the lens. तो यहाँ क्या होगा, जब हमारी raise यहाँ से जाएंगी, तो यह यहाँ पे, एक point पे focus करेंगी, उस point को हमने name दे लिया, P. यह जो हमारा section है, B, P, P dash, इसको हम कहते हैं, टेंजेंशियल section या इसको हम vertical section भी कहते हैं, इस section को B, P, P dash को tangential section कहते हैं, या हम इसको vertical section भी कहते हैं, अब हम क्या करेंगे, जो हमारा lens है, यहाँ इस पे पर perpendicular draw करेंगे, that is R, S, तो यहाँ से जो raise जाएंगी, R और S से वो एक point पे जाके, यहाँ पे meet होंगी, उसको हम एक another point name दे देंगे, that is P, 2, यह point हमारा P, 1 है, और यहाँ जो raise जा रही हैं, इस section से, B, R, S से, उसको हम sagittal section कहते हैं, या इसको हम horizontal section भी कहते हैं, तो एक हमारे पास जो image है, वो P, 1 पे form होगी, इसको हम primary image कहेंगे, और जो P, 2 पे form होगी, इस section की वज़े से, B, R, S की वज़े से, इसको हम कहेंगे secondary image, अब अगर हम यह जो हमारे पास दो point आए हैं, P, 1 और P, 2, अगर हम यहाँ पे P, 1 और P, 2 के बीच में screen रखें, starting में अगर मानलो हमने screen P, 1 के पास रखी, तो हमारे पास जो image हमें दिखाई देगी, वो इस type की दिखाई देगी, एक horizontal line, जैसे जैसे हम distance बढ़ाते जाएंगे, तो हमारे पास image का size change होता जाएगा, P, 1 से थोड़ा दूर करेंगे हम अपनी screen को, तो जो हमारे पास image हमें दिखाई देगी, वो इस type की दिखाई देगी, फिर हम थोड़ा और दूर कर देगे screen को, तो जो image है हमारी इस type की हो जाएगी, और दूर करने पे हमारी जो image है, circle shape की हो जाएगी, फिर और दूर करने पे shape change होना start हो जाएगी, फिर इस type की, फिर पिल्कुल जब image हमारी जो है, जो screen है, P2 के पास आजाएगी, तो हमारे पास जो image आएगी वो इस टाइब से आएगी मतलब screen की position पे अगर हम image देखें तो हमारे पास horizontal line से vertical line तक ये सारी images हमें दिखाई देंगी और जहां ये circle दिखाई देगा इसको हम कहते हैं C that is circle of least confusion best possible image जो हमें मिलती है वो इस C पे मिलती है P1 से P2 के बीच में इस shape की आपके पास images आएगी और जो C पर आपको मिलेगी वो best possible image होगी किसी भी object की object B की तो अब यहां अगर देखें primary image surface क्या होता है और secondary image surface क्या होता है तो जो हमारी primary images है locus of primary images of these points is the surface of revolution about the lens axis is called primary surface तो primary surface जहां पर हमारी primary images बन रही है उन सब का जो locus होगा एक surface पे lens axis पे उसको हम primary image surface कहेंगे ऐसे ही secondary image का जो locus होगा उसको हम secondary image surface कहेंगे और the locus of circle of least confusion is the surface of best focus और जो locus होगा circle of least confusion का वो हमारा best focus होगा surface उसको हम कहेंगे surface of best focus तो अगर हम इस figure में देखें हमारे पास ये हमने कोई extended object ले लिया जो points से मिलकर बना हुआ है ये हमारे पास एक lens है और ये जो हमारा card surface है first वाला S1 है second वाला S2 है और center वाला S है तो ये जो S surface है ये जो first surface है S1 इसको हम कहते है primary image surface और ये जो second surface है इसको हम कहते है secondary image surface और ये जो इनको touch कर रहा है center पे S ये है हमारा surface of best focus तो अगर मैं aberration बताऊं astigmatism होता क्या है the failure of primary and secondary image surface to coincide is called astigmatism जब ये S1 और S2 surface एक दूसरे पे coincide नहीं करते तो उसको हम कहते हैं astigmatism और इसको हम positive कब लेंगे if the primary image surface is to the left of secondary image surface primary image surface left पे हो secondary image surface के तो उसको हम कहेंगे positive and otherwise it is negative तो ये है astigmatism जैसा हमने कॉमा पढ़ा था same as it is है बस वहाँ पर हम जो object लेते हैं वो principal axis से उपर लेते हैं principal axis है यहां लेंगे इस वज़े से जो effect produce होगा यह हमें circle मिलेंगे comet के shape की हमारी image की shape आएगी और जो अगर हम बात करें astigmatism की तो वहाँ पर हम principal axis से नीचे point object लेंगे so this is all about astigmatism next is curvature of field इसमें क्या होगा अगर हम एक lens लें यह lens लिया है हमने और यह हमारा एक extended object है यह ध्यान रखना extended object का जो size आप लोगे वो lens के size से कम होगा मैंने आपको paraxial rays और marginal rays बताई थी यह हमारी principal axis है जो principal axis के past वाली rays होती है उनको हम कहते हैं paraxial rays और जो इससे दूर होंगी उनको हम कहेंगे marginal rays तो क्या है the image of an extended plane object formed by a single lens is not plane अगर हमारे पास image बने गी एक extended plane object की अगर हम single lens यूज करें तो वो plane नहीं होगी अवे from the axis होगा वो क्या होगा ब्लर होगा अगर central वाला आम focused अच्छे से clean दिखेगी image बट आउटर पार्ट की वज़े से जो focus होगा वो ब्लर होगा और यह arise किस वज़े से होता है क्योंकि paraxial focal length different होती है from that of marginal focal length due to this क्या होगा paraxial and marginal rays produce images of different part of the extended object at different position और जो image आएगी हमारे पास plane ना होके वो इस type की आएगी यह हमारे पास real image की बात हो रही है और यह हमारे पास dotted जो है यह virtual image की बात हो रही है जब हम convex lens की बात कर रहे है करवेचर में हमारे पास एक ही type की image आएगी that is virtual image तो पहले हम दो case पढ़ेंगे convex lens के की इसमें image कैसी form हो रही है यहाँ पर जो image है हमें plane नहीं मिल रही उसमें हलका सा करव आ रहा है इसलिए इसको हम क्या करवेचर ओ फिल्ड और यह होता किस वज़े से है paraxial और marginal rays की जो focal length है वो different होती है तो वो different different positions पे focus करती है पास बनेगी करवेचर की form में यहां हमने क्या लिया एक lens ले लिया यह हमारी principal axis है यहां हमारे पास एक extended object है A and B अगर हम raise focus की बात करें तो यहां से एक ray गई उसने इस point पे focus किया और अगर यहां से center से जाएगी तो वो इस point पे focus करेगी और अगर हम यहां से बात करें तो एक ray जाएगी यहां पर और center की बात करें तो एक ray जाएगी यहां पर तो अब यह जो दो point हमारे पास आए है यह जो image हमारे पास बनी है यह इस extended object की image है जो की plane नहीं है A, B तो यह बात हुई जब हमारे पास real image बनी है अब virtual image हमारे पास कब बनेगी जैसे ये हमने एक lens ले लिया ये हमारा extended object है A, B, यहां से एक ray गई यहां पर और इस side से एक ray गई यहां पर तो अगर हम इनको back से देखें तो ये meet होती हुई दिखाई दे रही है यहां पर और यहां पर करवेचर इसमें भी आएगा अलका सा करव इसमें भी आएगा तो ये है करवेचर ओ फिल्ड अपिरेशन अब अगर हम बात करें हमारे concave lens की तो इसमें virtual image बनती है आपको पता है तो ये हमने लिया है एक concave lens यहां से क्या होगा rays जा रही है ये हमारा extended object है a, b, ray जाएगी यहां पर और direct जाएगी एक यहां से यहां और एक direct जाएगी और अगर हम इनको पीछे से देखें ये कहां match हो रही है यहां एक point पे match हो रही है और ये इस point पे और इन दोनों को मिलाने पर ये जो image हमारे पास बन रही है ये जो हलका सकर वा रहा है ये हमारे पास virtual image है a, b की a dash, b dash this is curvature of field for concave lens next topic is acromatic combination of thin lenses in contact acromatic combination पढ़ने से पहले आपको जो हमने chromatic application पढ़ी थी वो ध्यान होने चाहिए उसमें हमने क्या देखा था कि अगर हम एक convex lens ले रहे हैं और अगर हम white light यूज़ कर रहे हैं तो white light का जो dispersion होगा different colors में जिस color की wavelength ज़्यादा होगी जैसे red color की wavelength ज़्यादा होती है उसका deviation सबसे कम होगा वो इस point पे focus करेगी और blue का deviation red से ज़्यादा होगा क्योंकि wavelength कम होती है तो वो इस point पे focus करेगी तो ये था हमारे पास chromatic aberration और ये अगर हम concave के case में बात करें तो हमारे पास ये था concave के case में जब हम white light यूज़ कर रहे हैं अब अगर हम ये देखें हमारे पास अगर हम concave ले रहे हैं convex lens ले रहे हैं तो जो raise का focus है वो एक point पे नहीं आ रहा है different points पे आ रहा है बट अगर हम क्या करें इनका combination लें तो combination लेने पे क्या होगा जो एक की वज़े से dispersion produce हो रहा है वो annulled हो जाएगा दूसरे की वज़े से जो produce हो रहा है यह कहलो कि वो neutralize हो जाएगा a combination of convex and concave lens in contact such that dispersion produced by convex lens is nullified क्या हो जाएगा यह बिलकुल खतम हो जाएगा by the dispersion produced by concave lens so that image is free from chromatic aberration and this is called achromatic combination of thin lenses achromatic combination हम किसलिए करते हैं chromatic aberration को reduce करने के लिए करते हैं इसमें हम करेंगे क्या concave और convex को combine कर देंगे बट यह ध्यान रखना जब आप यह दो lens ले रहे हो तो दोनों same material के नहीं होने चाहेंगी अगर एक आपने crown का लिया है glass तो दूसरा आपको flint लेना पड़ेगा या कोई भी और different लेना पड़ेगा same आप नहीं ले सकते और फिर जब आप white light fall करवाओगे तो इनका focus आपको एक ही point पर मिलेगा और same image मिलेगी sharp image मिलेगी तो this combination is called achromatic combination of thin lenses इसके लिए जो important condition है important condition mathematical part इसका कैसे हम calculate करेंगे वो देख लेते हैं from lens maker formula 1 by f is equal to mu minus 1 into 1 by r1 minus 1 by r2 this is our equation 1 अगर इस equation को हम differentiate करें तो हमारे पस क्या आजाएगा minus df by f square is equal to d mu into 1 by r1 minus 1 by r2 this is our second equation अब हम क्या करेंगे mu minus 1 से multiply और mu minus 1 से divide कर देंगे तो आपको पता है यह जो हमारे पास है mu minus 1 यह क्या है हमारी first equation ही है इसकी जगा पे हम क्या put कर सकते है 1 by f put कर सकते है वो हमने put कर दिया और यह जो d mu by mu minus 1 है यह क्या होता है dispersive power होता है lens की d mu upon mu minus 1 इसको हम omega put कर सकते है तो fourth equation क्या होगी dispersive power of material of lens put करने के बाद हमारे पास fourth equation है minus df by f square is equal to omega by f अगर हम f और f dash focal length लें of the two lenses in combination और capital F, f लें इनकी mean focal length of combination then 1 by f is equal to 1 by small f plus 1 by f dash हो जाएगा और फिर क्या होगा omega और omega dash are respectively the value of dispersive power of material of two lenses तो हमारे पास अगर हम यह equation देखें इस equation को अगर हम differentiate करें तो क्या हो जाएगा minus df by f square is equal to minus df by f square minus df dash by f dash square यह six equation होगी अब हम क्या करेंगे fourth equation को six equation में इस equation की value को यहाँ इस equation में put करने के बाद हमारे पास क्या आजाएगी minus df by f square is equal to omega by f plus omega dash by f dash this is our seventh equation तो अब हमने क्या करने है जो हमारे पास achromatic combination होता है उसके लिए the focal length is same for all colors of light तो df is equal to क्या हो जाएगा focal length same रहेगी तो same means constant और constant term का derivative क्या हो जाएगा df is equal to 0 यहाँ put कर देंगे df 0 तो यह आजाएगी हमारे पास required condition omega by f plus omega dash by f dash this is our required equation जो achromatic combination के लिए हमें चाहेगी so our next topic of discussion is distortion aberration यह भी एक type के aberration है बट अभी तक हमने जो भी aberrations पड़ी है वो हमने यही पड़ी है कि जो image sharp नहीं आती clear नहीं आती तो जो aberration produce होती है वो अभी तक हमने study की है बट distortion aberration different है उन सबसे इसमें क्या होता है जो object होता है उसकी जो image हमें दिखाई देती है वो बिल्कुल अलग होती है size में, shape में जो हमारा object होता है उससे दो type के distortion हम पड़ेंगे एक होता है pin cushion और एक होता है barrel shape जैसे देखिए यह हमने एक object लिया है यह object लिया है हमने यह एक wire image type का है जाली type का object है और यह हमारा convex lens है तो वैसे तो actually होना क्या चाहिए था इसकी जो image है वो इस type से आने चाहिए थी बट आती कैसे है या तो इस type से आती है जिसके outer corners ऐसे बाहर है निकले हुए है या इस type से आती है जिसके यह outer corners inner side पे है इस type की image को हम pin cushion कहते है और इस type की image को हम barrel shaped distortion कहते है और यह produce कैसे होती है यह produce होती है the magnification produced by lens for different object point is different जो variation होती है magnification की वो अगर हम different points पे बात करें तो वो different होती है अगर हमारे पास यह object है तो यह जो नीचे वार line है इसके लिए magnification अलग होगी उससे उपर के लिए अलग, उसके उपर के लिए अलग होगी तो उस वज़े से यह मारे image की size है उसमें change आजाते है first हम study करेंगे pin cushion distortion if magnification produced by lens increase with increase of distance of the object point from the axis then outer part of the image field of view are pulled outward अगर जो magnification है lens की वो increase हो रही है increase in distance के साथ तो हमारे पास जो image आएगी वो इस type से आएगी उसके जो outer corners होंगे outer part होंगे वो outwards होंगे इसको हम क्या कहेंगे pin cushion और barrel shape में क्या होगा इससे opposite if magnification produced by lens decrease with increase in distance यहाँ क्या होएगा magnification decrease हो रही है जास जासे distance increase हो रहा है तो हमारे पास जो outer part of the image होंगे वो pulled inverse होंगे तो हमारे पास जो shape आएगी वो such kind of aberration is called barrel shaped aberration अब अगर हम stop use ना करें when stops are not in use then the image formed by a single lens is free from distortion अगर stop use ना करें तो हमारे जो image आएगी वो free from distortion होगी बट अगर हम stop use करें तो हमारे पास जो image आएगी वो distorted आएगी अगर हम जो हमारा stop use कर रहे है stop जो use करेंगे वो अगर हम यह हमारा जो object है A, B यह हमारा lens है तो अगर हम stop यहाँ use करते हैं अगर हम stop इस lens के पहले use करते हैं या इस lens के बाद में use करते हैं तो इस वज़े से भी हमारे पास जो image आती है वो distorted आती है जब हम यह stop use कर रहे हैं in front of lens कर रहे हैं then the distortion is barrel shaped distortion अगर हम यहाँ पर use कर रहे हैं इस stop को तो हमारे पास जो image आएगी वो barrel shaped की आएगी इस type से आएगी जिसके outer corners inverse होंगे और अगर हम जो stop use कर रहे हैं वो इस side use कर रहे हैं तो जो shape आएगी वो हमारे पास इस type की आएगी जिसके outer corners निकले हुए होंगे और अगर हम इसको remove करना चाहते हैं तो remove करने के लिए हम क्या करेंगे इस type के हम combination लेंगे lens L1 और L2 तो हम यहां पर stop use करेंगे इसका फाइदा हमें क्या होगा कि एक की वज़े से distortion प्रोड्यूस हो रही है दूसरे की वज़े से distortion प्रोड्यूस हो रही है वो दोनों एक दूसरे को क्या करेंगी balance करेंगी तो object और image की shape में हमें कोई भी difference nature नहीं आएगा the distortion effect produced by first lens and that by second lens वो क्या कर देंगे एक दूसरे को balance कर देंगे तो यहां से हमारे पास जो distortion effect है वो remove हो जाएगा so students this is all about aberrations of lenses इसके साथ आपका ये unit भी complete हो गया आपको कोई problem है तो आप पूछ सकते हो thank you आपको को